हाय एवरीवन, आज के सेशन में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आपको पता है, इस कोर्स में जो हम लोग चर्चा करते हैं झारखंड सामान्य ज्ञान, जो JSSC CGL special most important जो एमसीक्यूज हैं, आज ये सेट नंबर नाइन है, जिसमें कि आज हम लोग 50 प्रश्न चर्चा करेंगे। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जो भी छात्र JSSC CGL परीक्षा की संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे लाइव बैच में जुड़िए, जिसमें कि आपको संपूर्ण तैयारी कराई जाएगी। और अभी सिर्फ इसके लिए आपको 2400 आपको पे करने हैं। साथ ही जो भी छात्र नागपुरी भाषा के लिए जुड़ना चाहते हैं तो नागपुरी भाषा पर भी लाइव बैचेस स्टार्ट हो चुका है, उसके लिए भी जुड़ सकते हैं। इसके लिए कैसे इनरोल करना है तो आपको हमारे जो स्वरूप लर्निंग ऐप है उसे डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर से। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से भी आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर अपना पेमेंट रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, या फिर जो स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है उस पर भी आप कॉन्टैक्ट करके वहाँ से जुड़ सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं प्रश्न संख्या वन से। प्रश्न संख्या वन आपके सामने है। झारखंड का प्रमुख प्राकृतिक भाग है ए झारखंड का पठार, बी छोटा नागपुर का पठार, सी उत्तर का पठार और डी है दक्षिण का पठार। तो राइट आंसर इसका बी होगा, छोटा नागपुर का पठार। 47% जो है इसी का भाग है जो झारखंड के प्राकृतिक भाग का हिस्सा है। अगला है प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित में से कौन सी झारखंड की प्रमुख भौगोलिक विशेषता नहीं है? पहला, इस भाग की भूगर्भिक संरचना जटिल है, बिल्कुल सही है ये। इस भाग की स्थलाकृति विषम है, बिल्कुल स्थलाकृति जो है विषम, इस, इसका मतलब ये उबड़ खाबड़ क्षेत्र है, पथरीली क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र है। इस क्षेत्र का अधिकतर भाग वनाच्छित है, बिल्कुल वनों से घिरा हुआ है। यह क्षेत्र कृषि के लिए अत्यंत अनुकूल है, ये बिल्कुल गलत है। कृषि यहाँ की जाती है, लेकिन ये बोलना कि यह बहुत ही अनुकूल है क्योंकि पठारी क्षेत्र है, पथरीली भूमि है, तो ये विषम कैसे हो सकता, मतलब एक अत्यंत अनुकूल कैसे हो सकता है, इसीलिए ये कथन जो है विशेषता नहीं है, इसीलिए राइट आंसर यहाँ पर डी होगा। अगला है प्रश्न संख्या तीन, झारखंड के अधिकतर भाग की ऊंचाई लगभग कितनी है? तो औसत ऊंचाई अगर देखा जाए तो 300 मीटर, राइट आंसर बी। अगला है प्रश्न संख्या फोर, पारसनाथ की चोटी झारखंड की सबसे ऊंची पहाड़ी है, इसकी ऊंचाई लगभग कितनी है? तो इस ये बहुत बार प्रश्न एग्जाम में आ भी चुका है और आता भी है, तो इसको हमेशा याद रखिएगा। समाज शिखर के भी नाम से इसे जाना जाता है, 1365 मीटर, गिरिडीह जिले में स्थित है। अगला है प्रश्न संख्या पांच, झारखंड में निर्मित चट्टानें किस काल की है? आर्कियन तथा विंध्यन काल, गोंडवाना तथा टर्शियरी, और सी है टर्शियरी काल के बाद की, और डी उपयुक्त सभी। तो झारखंड में जितने भी चट्टानें विभिन्न क्षेत्र में अगर देखने को मिलता है तो प्रारंभिक काल जो कि आर्कियन काल माना जाता है, विंध्यन, गोंडवाना, टर्सरी या टर्सरी के बाद, ये तीनों पाए जाते हैं। तो राइट आंसर बिल्कुल यहाँ पर डी होगा।
अगला है प्रश्न संख्या छह, किस काल में निर्मित परतदार चट्टानों में कोयले के सर्वोत्तम तथा विशाल भंडार है? तो आपको पता है कोयले के सर्वोत्तम भंडार दामोदर घाटी क्षेत्र में है और दामोदर घाटी क्षेत्र जो है गोंडवाना काल का माना जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पर ए होगा, गोंडवाना। अगला है प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित में से कौन सी झारखंड की सबसे पुरानी भूगर्भिक संरचना है भूवैज्ञानिक आधार पर? तो अभी हम बता रहे थे प्रारंभिक काल जिसे आर्कियन काल कहा जाता है, तो राइट आंसर यहाँ पर ए होगा। अगला है प्रश्न संख्या आठ, विंध्य काल की चट्टानें जो झारखंड के उत्तर पश्चिम भाग में विस्तृत है। उत्तर पश्चिम भाग आपके माइंड में तुरंत मैप हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर उत्तर पश्चिम भाग की बात करते हैं तो ये पूरा क्षेत्र होगा जो कि यूपी और छत्तीसगढ़ से इधर सटा हुआ है। यूपी और छत्तीसगढ़ से, यहाँ गढ़वा जिला और इधर पलामू जिला, ये सटा हुआ है। तो पलामू और क्षेत्र में उसकी प्रधानता किस चीज की है? बालू पत्थर, चूना पत्थर, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर सी होगा, क्योंकि दोनों यहां पर पाए जाते हैं, बालू पत्थर भी और चूना पत्थर भी। राइट आंसर सी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। झारखंड के किस भाग में राजमहल ट्रैप की चट्टानें हैं? राजमहल ट्रैप उत्तर पूरब, दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पूरब या फिर उत्तर पश्चिम। राजमहल ट्रैप की अगर चट्टानों की बात करें तो आप इधर साहिबगंज तरफ आ जाते हैं, संथाल परगना साइड, पाकुड़ साइड, तो ये राजमहल ट्रैप के अंतर्गत माना जाता है। तो ये उत्तरी साइड हो गया झारखंड का और ये पूर्वी साइड हो गया, तो ये उत्तर पूरब के अंतर्गत आता है। तो राइट आंसर यहाँ पर ए होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, छोटानागपुर पठारी भाग के दक्षिणी सिरे पर पाई जाने वाली प्राचीनतम परतदार चट्टानों को किस नाम से जाना जाता है? दक्षिण सिरा, तो आप यहाँ पर देखिएगा ये सिंहभूम क्षेत्र तरफ, ये जो पूर्वी सिंहभूम है, सरायकेला खरसावां है, पश्चिमी सिंहभूम है, तो इस तरह पाया जाता है और धड़वाड़ क्रम के चट्टानें यहाँ पर पाई जाती है। राइट आंसर बी होगा। अगला है प्रश्न संख्या ग्यारह, झारखंड में रूपांतरित चट, परतदार चट्टानों का सबसे अच्छा विकास कहाँ हुआ है? तो ये सिंहभूम क्षेत्र में ही हुआ है, मतलब कोल्हान की पहाड़ियों में, इसीलिए वहां पर खनिज की प्रचुरता और अच्छी क्वालिटी के खनिज जो है वहां पर पाए जाते हैं। राइट आंसर सी। अगला है प्रश्न संख्या बारह, कोल्हान की पहाड़ी में मिलने वाले रूपांतरित परतदार चट्टानें किस नाम से प्रसिद्ध है? दलमा ट्रैप, आयरन एवं सीरीज, डक्कन ट्रैप, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर यहां पर बी होगा, आयरन और सीरीज। अगला है प्रश्न संख्या थर्टीन, झारखंड के चाईबासा क्षेत्र में पाई जाने वाली धड़वार या रूपांतरित परतदार चट्टानों में क्या पाया जाता है? अभ्रक सिस्ट, क्वार्ट्ज, हॉर्नब्लेड सिस्ट या फिर डी उपर्युक्त सभी। तो चाईबासा में जो ये पाए जाते हैं ये तीनों पाए जाते हैं, तो राइट आंसर यहाँ पर डी होगा, उपर्युक्त सभी।
अगला है प्रश्न संख्या फोर्टीन, झारखंड के उत्तरी भाग, उत्तरी भाग जिसमें कि कोडरमा और हजारीबाग में विस्तृत रूपांतरित परतदार चट्टानों में किस खनिज की विशाल पेटी मौजूद है जो कि विश्व प्रसिद्ध है, और उसके लिए प्रसिद्ध किसके लिए है? अभ्रक के लिए। राइट आंसर यहां पर बी होगा, हजारीबाग और कोडरमा। अगला है प्रश्न संख्या फिफ्टीन, झारखंड में आग्नेय उद्भव दलमा ट्रैप की चट्टानें मुख्य रूप से किस जिले में मिलती है? हजारीबाग, गढ़वा, सिंहभूम या फिर दुमका। तो दलमा ट्रैप ये आपने पढ़ा भी होगा, सिंहभूम क्षेत्र में, राइट आंसर सी होगा, कोल्हान पहाड़ी में। अगला है प्रश्न संख्या सोलह, सिंहभूम में आग्नेय शैल के रूपांतरण से बनी चट, ग्रेनाइट चट्टानों की अधिकता के कारण छोटा नागपुर को किस नाम से जाना जाता है? ग्रेनाइट निस, ग्रेनाइट एरिया, ग्रेनाइट पेटी या फिर ग्रेनाइट फील्ड। तो इसका सही आंसर होगा ए, ग्रेनाइट निस के नाम से जाना जाता है। अगला है प्रश्न संख्या सेवनटीन्थ, निम्नलिखित में से कौन छोटा नागपुर में मिलने वाले आधुनिक युग की चट्टान है? गोंडवाना, विंध्यन, दक्कन ट्रैप या क्वाटरसरी। तो इसका सही उत्तर होगा डी, ये आधुनिक काल की चट्टानें जो झारखंड में पाई जाती है, छोटा नागपुर में पाई जाती है, वो क्वाटरसरी है। राइट आंसर इसका डी होगा। अगला है प्रश्न संख्या एटीन, राजमहल ट्रैप की चट्टानें निम्नलिखित में से किस जिले में मिलती है? राजमहल ट्रैप साहेबगंज, दुमका, गोड्डा या फिर डी उपर्युक्त सभी। तो इसका सही उत्तर होगा डी, उपर्युक्त सभी में राजमहल ट्रैप की चट्टानें जो है वो पाई जाती हैं। अगला है झारखंड के कितने प्रतिशत भूभाग पर छोटा नागपुर पठार विस्तृत है? आज का जो पहला प्रश्न है वहां पर हमने प्रश्न वहां पर अलग था, लेकिन हमने बताया भी था कि करीब 47% से अधिक 47.38% जो है वो छोटा नागपुर का पठार ही है झारखंड के भूभाग का। राइट आंसर सी होगा। अगला है प्रश्न संख्या 20, रांची के पश्चिमी भाग तथा पलामू के दक्षिणी भाग में विस्तृत झारखंड के सबसे ऊंचे क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है? विराट प्रदेश, पाट प्रदेश, डी प्रदेश या फिर संकुल प्रदेश। तो इसका सही उत्तर होगा बी, पाट। त के जगह ट होता है या पर पाट प्रदेश होगा, क्योंकि ये झारखंड का सबसे ऊंचा स्थल है एवरेज देखा जाए तो। और अगर एक स्थान को छोड़ दिया जाए वो पारसनाथ पहाड़ी है, पारसनाथ पहाड़ी को छोड़कर अगर झारखंड में अगर देखा जाए तो सबसे ऊंचा स्थल पाट प्रदेश ही माना जाता है। राइट आंसर बी होगा। अगला है प्रश्न संख्या 21, समुद्र तल से पाट प्रदेश की ऊंचाई कितनी है? ए, बी, सी और डी, चार ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। तो अपना उत्तर कमेंट भी किया कीजिए। जित-, जितना भी हम लोग यहाँ पर टेस्ट लेते हैं या फिर आपके साथ एमसीक्यू डिस्कस करते हैं, हमारा पर्पस यही होता है कि आप इसमें सुधार करें, उसमें बदलाव करें और जहां पर आपकी गलती हो रही है उसमें उन चीज़ों को अच्छे से समझिए कि हाँ कि किस तरह से हम इसको सुधार सकते हैं। आज के प्रश्न अधिकतर फैक्ट वाले हैं और फैक्ट में आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन, ज़्यादा से ज़्यादा आपको याद करने की जरूरत होती है, तो इसको ध्यान में रखिएगा।
तो आप सब जितने भी प्रश्न आपको दिया जाता है जो विभिन्न सेट के माध्यम से, और हर एक सेट में 40 से 50 प्रश्न आपको मिल रहे हैं, तो आप लोग सब जरूर इसको सॉल्व कीजिए और इसमें कितना सही हुआ और कितना गलत हुआ इसको भी कमेंट किया कीजिए और उसमें जज कीजिए कि आपको और भी कहाँ कहाँ सुधार करनी है। इसका सही उत्तर होगा यहाँ पर सी, सात सौ बासठ से लेकर एक हज़ार संतानवे मीटर ये पाया जाता है। नेक्स्ट है, पाट प्रदेश किस प्रकार की, किस आकार से विस्तृत है? तो ये त्रिभुजाकार है, राइट आंसर सी होगा। अगला है, पाट प्रदेश का आधार मतलब बेस जो है किस भाग में है? तो ये पाट प्रदेश देखिएगा कहाँ पर है, तो गुमला हो गया, लोहरदगा हो गया, लातेहार हो गया, ये पाट प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। तो उसका आधार किस साइड होगा? उत्तरी साइड होगा, तो राइट आंसर इसका बी होगा। अगला है प्रश्न संख्या 24, पाट प्रदेश का कुछ हिस्सा किस अन्य प्रांत में विस्तृत है? झारखंड के अलावा ये छत्तीसगढ़ में है, राइट आंसर ए। अगला है 25, पाट प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ए, यह चौसर नुमा ऊंची विच्छेदित पहाड़ियों से बना है, यहाँ दक्कन ट्रैप की लावा निर्मित चट्टान मौजूद है। सी, इसके पूर्व भाग में नूतन काल मतलब कि नवीन काल की चट्टानें पाई जाती है। तो ये तीनों कथन पाट क्षेत्र से संबंधित बिल्कुल सही है, इसीलिए राइट आंसर यहाँ पर डी होगा। अगला है 26, पाट प्रदेश के मैदानी भाग को किस नाम से जाना जाता है? तो 24 का मैदान, ये सब आपने रीड किया भी होगा। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 27, गणेशपुर पाट की ऊंचाई कितनी है? ए, बी, सी और डी, तीन ऑप्शन, चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसका सही उत्तर जो होगा यहाँ पर वो ए होगा, 1171 मीटर जो है वो गणेशपुर पाट क्षेत्र की ऊंचाई है। अगला प्रश्न है 28, नेटरहाट पाट की ऊंचाई कितनी है? ए, बी, सी और डी, चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसका सही उत्तर होगा यहाँ पर बी, 1180 मीटर जो है इसकी कुल ऊंचाई है। अगला प्रश्न है, जरीना पाट की ऊंचाई कितनी है? 29, तो जरीना पाट की ऊंचाई जो है वो डी 1143 मीटर है। तो राइट आंसर इसका डी होगा। सारे ध्यान रखिएगा, ये सब याद करने वाला है, इसमें कुछ हम लोग जो है फैक्ट को नोट कर ले तो ज्यादा सही रहेगा। अगला है प्रश्न संख्या 30, पाट।
ओके, प्रश्न संख्या थर्टी है, पाट प्रदेश की सबसे महत्वपूर्ण पहाड़ी कौन सी है? सानू, सारऊ या फिर उपयुक्त दोनों? तो राइट आंसर यहाँ पर सी होगा, दोनों। अगला है, रांची के पठार निम्नलिखित में से किस जिले तक विस्तृत है? रांची, लोहरदगा, गुमला या फिर डी उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर डी होगा, उपर्युक्त। इसका सही उत्तर होगा यहाँ पर डी, उपर्युक्त सभी। अगला है प्रश्न संख्या थर्टी टू, रांची के पठार का औसत ऊंचाई कितनी है? ए, बी, सी और डी, चार ऑप्शन दिया हुआ है। औसत ऊंचाई आपको बताना है रांची के पठार का, और बिल्कुल यहाँ पर जो उत्तर होगा वो सी होगा, तीन सौ पैंसठ मीटर। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या थर्टी थ्री, रांची के पठार का अधिकांश भाग किस चट्टान से निर्मित है? ए निस, बी ग्रेनाइट, सी उपर्युक्त दोनों या फिर डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा रांची के पठार जो देखिएगा ये निस और ग्रेनाइट दोनों से निर्मित है, इसलिए राइट आंसर होगा यहाँ पर सी होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रांची के पठार की विशेषता नहीं है, वो फाइंड आउट करना है। ए, यह पठार उत्तर में दामोदर नदी की धसान घाटी में विभाजित है, बिल्कुल सही। यह पठार रांची जिले में कम उबड़ खाबड़ है, बिल्कुल सही। यह पठार गुमला जिले में अधिक कटा छटा है, बिल्कुल सही। इस पठार की धरातलीय विषमता काफी कम है, जो बिल्कुल गलत है, क्योंकि धरातलीय विषमता उबड़ खाबड़ जो क्षेत्र है, हाँ रांची क्षेत्र को अगर छोड़ दिया जाए, लेकिन बाकी के क्षेत्र में तो उबड़ खाबड़ बहुत ज्यादा है, तो राइट आंसर यहाँ पर डी हो। अगला है, रांची के पठार के ऊपरी भाग को क्या कहते हैं? तो जो पठारी क्षेत्र होता है ऊपरी भाग को टाण कहते हैं और निचली भाग को क्या कहते हैं? दोन कहते हैं। तो यहाँ पर ऊपरी भाग पूछा गया था, तो राइट आंसर यहाँ पर बी होगा, टाण। अगला है प्रश्न संख्या थर्टी सिक्स, रांची के पठार के निचली भाग को अभी हमने बताया सी दोन कहा जाता है। अगला है प्रश्न संख्या थर्टी सेवन, हजारीबाग के पठारी क्षेत्र में अधिकांशतः किस प्रकार की चट्टानें मिलती है? ग्रेनाइट, नीस, उपर्युक्त दोनों या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो थर्टी सेवन का जो सही उत्तर होगा यहाँ पर वो सी होगा।
राइट आंसर यहाँ पर सी होगा क्योंकि उपर्युक्त दोनों यहाँ पर पाए जाते हैं। अगला है प्रश्न संख्या 38, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में हजारीबाग पठार का विस्तार नहीं है? पश्चिम में, दक्षिण पश्चिम में, उत्तर में या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो हजारीबाग का पठार का पूछ रहा है तो ये उत्तर में इसका विस्तार नहीं है। हजारीबाग का पठार जो है ये गिरिडीह तक फैला हुआ है, मतलब कि पूर्वी क्षेत्र तक और इधर पश्चिमी क्षेत्र तक। तो राइट आंसर यहाँ पर राइट आंसर यहाँ पर जो होगा वो सी होगा, उत्तर में ये फैला हुआ नहीं है। अगला है 39, हजारीबाग पठार के दक्षिणी छोर पर कौन सी नदी बहती है? तो दामोदर नदी दक्षिण छोर। हजारीबाग ये पठार है तो इधर रांची है आपका, तो यहाँ पर देखिएगा ये दामोदर नदी यहाँ पर बहती है, तो राइट आंसर डी होगा। अगला है 40, निम्नलिखित में से कौन सा हजारीबाग पठार का उपभाग नहीं है? हजारीबाग पठार का ऊंचा भाग, हजारीबाग पठार का निचला भाग, दक्षिण पूर्व का किनारा और डी है उत्तर पश्चिम का किनारा। तो इसका सही उत्तर जो होगा वो सी होगा, दक्षिण पूर्व का किनारा जो है ये हजारीबाग पठार का भाग नहीं है। अगला है 41, हजारीबाग पठार का विस्तार लगभग कितने वर्ग किलोमीटर में है? तो इसका सही उत्तर होगा ये 7000 वर्ग मील में ये फैला हुआ है। अगला है प्रश्न संख्या 42, हजारीबाग पठार की पूर्व सीमा किस जिले की पूर्वाती सीमा तक विस्तृत है? तो ये गिरिडीह तक इधर फैला हुआ है, राइट आंसर सी। अगला है प्रश्न संख्या 43, राजमहल की पहाड़ियां तथा संबंधित मैदान छोटा नागपुर पठार के किस भाग में स्थित है? दक्षिण पश्चिम, उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्वी या फिर दक्षिण पूर्वी। तो राजमहल की पहाड़ियां पूछा गया है, तो ये छोटा नागपुर के किस भाग में है? छोटा नागपुर अगर मान लीजिए यहाँ पर जो रांची वगैरह पूरा क्षेत्र ये फैला हुआ है तो ये इसके भाग में है, मतलब कि उत्तर पूर्वी। तो राइट आंसर यहाँ पर होगा वो सी होगा। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 44, राजमहल की पहाड़ी भाग की ऊंचाई कितनी है? 44, तो इसका राइट आंसर यहाँ पर ये होगा 1500 से 300 मीटर में ये इसकी ऊंचाई है, औसत ऊंचाई। अगला है प्रश्न संख्या 45, राजमहल की पहाड़ी के पूर्वी तथा उत्तर पूर्वी भाग में किस नदी से निर्मित मैदानी भाग है? तो ये गंगा नदी से ही निर्मित है, जो साहेबगंज वगैरह में देखने को मिलता भी है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 46, निम्नलिखित में से कौन सी राजमहल की पहाड़ी की विशेषता नहीं है? यह अधिक कटा कटा छता पहाड़ है, तो बिल्कुल सही है। इसका झुकाव पूर्वी तथा उत्तर की ओर बिल्कुल सही।
सी है दामोदर नदी घाटी, इसकी पूर्वी सीमा है। संथाल परगना अगर मान लीजिए ये राजमहल ट्रैप है, राजमहल की पहाड़ियां हैं, तो ये साइड जो होता है वो पश्चिमी भाग होगा, पश्चिमी भाग होगा संथाल परगना से। तो बोलना ये कि दामोदर घाटी इसके पूर्वी भाग में, ये गलत है, पश्चिमी भाग में होगा, तो सी यहाँ पर गलत है। डी है इसका पठारी भाग जुरासिक काल की बेसाल्ट चट्टानों से ढका हुआ है, ये बिल्कुल सही है, जुरासिक काल में ही इसका निर्माण हुआ था, तो यहाँ पर विशेषता नहीं है, में सी होगा राइट आंसर यहाँ पर सी, गलत है ये। अगला है 47, इनमें से कौन सा राजमहल की पहाड़ी से संबंधित जिला नहीं है? देवघर है, बिल्कुल, साहेबगंज भी है, गोड्डा भी है, गढ़वा नहीं है, गोड़ा गढ़वा तो पश्चिमी क्षेत्र का जिला है, पलामू प्रमंडल के अंतर्गत, राइट आंसर डी होगा। अगला है 48, राजमहल के पहाड़ी भाग के बाहरी हिस्से में किस प्रकार की चट्टानें से निर्मित उबड़ खाबड़ मैदान है? नीस, ग्रेनाइट, उपर्युक्त दोनों या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा यहाँ पर दोनों होगा, क्योंकि नीस और ग्रेनाइट दोनों पाए जाते हैं, राइट आंसर सी। अगला है राजमहल का पहाड़ी भाग किस मैदान की चट्टानों से ढका हुआ है? तो नीस, ग्रेनाइट, बेसाल्ट, तो इसका सही उत्तर होगा यहाँ पर सी, बेसाल्ट से ये घिरा हुआ है राजमहल की पहाड़ी जो जुरासिक काल में इसका निर्माण हुआ था। अगला है प्रश्न संख्या 50, राजमहल की पहाड़ी के दक्षिण में कौन सी घाटी नदी घाटी है? दक्षिण में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। तो अजय घाटी, दामोदर घाटी, स्वर्णरेखा या फिर दक्षिण कोयल। तो इसका सही उत्तर होगा बी, दामोदर घाटी दक्षिण में स्थित है। तो इस तरह से आज के 50 प्रश्न यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। बीच में थोड़ा डिस्टर्ब भी हुआ होगा, थोड़ा सर्दी वगैरह से, तो उसके लिए कोई चिंता नहीं करनी है। प्रश्न को आप सॉल्व कीजिए, इसका PDF हमारे टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध होगा। और कितना आपका 50 में सही होता है जरूर हमें कमेंट करके बताइएगा। और मिनिमम कोशिश कीजिएगा कि कम से कम 70% आपका इसमें स्कोर हो तो बहुत ही बेहतर है। आप बहुत अच्छे ट्रैक पर चल रहे हैं और आपको ज़रूरत है सिर्फ रिवीजन करने की। और अगर फिर 70% से अगर कम आता है तो थोड़ा आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। फिर से स्टार्ट कीजिए अपना स्टडी। झारखंड जी को पूरा जीरो, जीरो लेवल से पढ़िए तो ज़्यादा सही रहेगा। तो हम मिलते हैं अगले सेट में। आज के सेट कंप्लीट होता है। और जो भी क्लासेस अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। मात्र 2400 में संपूर्ण तैयारी, लाइव क्लासेस चलेंगे, सारे के सारे लाइव क्लास होंगे। Recording क्लास भी आपको एग्जाम तक मिलेगा, कोर्स की वैलिडिटी भी आपको एग्जाम तक मिलेगी, जिससे कि आप अपनी तैयारी भी बहुत ही बेहतर तरीके से कर सकते हैं।
तो इसका PDF हमारे TELEGRAM चैनल पर उपलब्ध होगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you everyone.